आपके आसपास घटती है कुछ खौफनाक घटनाएं जिससे आप होते हैं अनजान। हम उसी घटनाओं से आपको रूबरू करवाते हैं। आज की कहानी एक डायन की कहानी है। इससे पहले मैं अपने कुछ सब्सक्राइबर का नाम लेना चाहूंगा। शुभम मिश्रा, पूनम जी, कुश कुमार, मनमीत सिंह महाराज, रविंद्र यादव, आनंद राज, पवन कुमार मेहरा। ये मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं जो मेरे हर वीडियो पे कमेंट करते हैं। इनका खूब खूब आभार। इसी प्रकार मेरे चैनल का हौसला बढ़ाते रहे। अब हम कहानी पर आते हैं। मैं शहर में पढ़ता था और गांव मेरे शहर से काफी दूरी पर है। मैंने घर वालों को मनाकर एक रूम किराए पर ले लिया। मेरी जो रूम मालकिन थी वह बहुत ही खड़ूस थी, हमेशा किसी न किसी से लड़ती झगड़ती रहती थी, पर मुझे वह कुछ नहीं कहती। मैं उसे वक्त पर किराया दे दिया करता था। जब कभी मुझे देर हो जाती खाना बनाने में तो मुझे खाना पहुंचा दिया करती थी। मैं खाना खाकर खुश हो जाया करता क्योंकि मुझे खाना बनाना नहीं पड़ता था। मेरे रूम के बगल में जमीन खाली पड़ी है। एक दिन उस जमीन का मालिक उस पर घर बनाने पहुंच गया। उसने उस जमीन पर घर बनाना शुरू कर दिया। उसका घर का दीवार मेरे रूम से सट गया। रूम मालकिन ने इस पर बवाल खड़ा कर दिया। रूम मालकिन ने उसे घर बनाने से रोक दिया। बहुत लड़ाई झगड़े हुए। जो जमीन मालिक था उसने धमकी दी, मैं इस जमीन को नापूंगा, नापने के बाद तुम्हारा जमीन मुझ में आ रहा है, मेरा तुम में नहीं, मैं तुम्हारा घर तुड़वा दूंगा। ऐसा कहकर धमकी देकर वो वहां से चला गया। बात वहीं खत्म हो गई। रात के समय मैं खाना खाने के बाद छत पर घूम रहा था। मैंने देखा मेरी रूम मालकिन उस जमीन में कुछ कर रही थी। मैं छुपकर यह सब देखने लगा। मैंने देखा रूम मालकिन ने उस जमीन में खड्डे खोदे और कुछ दफन कर दिया और वहां से चुपचाप पीछे मुड़े बगैर घर चली आई। मैं बहुत सोचने लगा कि आखिर उसने वहां क्या गाड़ा होगा। इस बात को दस दिन बीत गए। उस जमीन का मालिक नापी कराने के लिए नहीं आया। मेरा भी एग्जाम का समय खत्म हो गया, एग्जाम खत्म हो गया। मैं अपने गांव वापस चला आया।
दो तीन दिन तो बहुत अच्छा गुजरा। दो तीन दिन बाद मुझे अचानक सपने आने लगे उसी रूम मालकिन की, और बहुत गंदे गंदे सपने आने लगे। मैं परेशान हो गया क्योंकि उसकी उम्र बहुत ज्यादा थी और मेरी बहुत कम, पर सपने इतने गंदे आ रहे थे कि मैं घबरा कर उठ जाया करता था। धीरे धीरे मेरा शरीर भी कमजोर होने लगा। वह हर रात मेरे साथ सो जाती थी और मुझे सुबह एहसास होता कि मुझे कमजोरी सी महसूस हो रही है। ऐसे बहुत दिन बीत गए, मेरा शरीर बहुत कमजोर हो गया। घर वालों ने कहा, तुम टेंशन ले रहे हो, पढ़ाई की चिंता है तुम्हें। मैं बार बार उसे समझाता घर वालों को कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं किसी से शर्म के मारे यह बोल भी नहीं सकता था। एक दिन मैंने अपने एक दोस्त से इस विषय पर बात की कि मेरे साथ रात में ऐसी घटनाएं घटती है। जिस रूम मालकिन के यहाँ मैं रहता था उसके यहाँ मैं खाना वगैरह खा लिया करता था और एक रात उसने ऐसा ऐसा काम किया, तब मैं यहाँ आ गया और मेरे साथ ऐसी घटनाएं घट रही। मेरे दोस्त ने कहा, चिंता मत करो, मैं एक फकीर को जानता हूं, तुम उसके पास चलो मेरे साथ। मैं और मेरे दोस्त उस फकीर के पास चले गए। फकीर ने पहले मुझे ऊपर से नीचे तक घूरा, उसके बाद उसने अपने दरगाह में मुझे आने की इजाजत दी। दरगाह में घुसते ही उसने मेरे शरीर पर झाड़ू से मारना शुरू कर दिया। वह मोर पंख की बनी हुई झाड़ू थी। मैं बैठ गया वहीं पर, मेरे सर पे रुमाल रखा था। थोड़ी देर बाद उसने, फकीर ने मुझे एक ताबीज दी और कहा, इसे अपने बाजू में पहन लो, वह डायन अब तुम्हारा कुछ नहीं करेगी। उसने तुम्हें खाने में कुछ करके खिला दिया था, तुम्हें ऐसे किसी के घर में खाना नहीं खाना चाहिए। मैंने कहा, मुझे नहीं पता था इसके बारे में, इसीलिए मैंने उसके घर खाना खा लिया था। मैं वापस अपने घर आया। कुछ दिनों में सब ठीक हो गया, मेरा शरीर भी अब पहले जैसा ठीक होने लगा। लेकिन मैं आज भी किसी के घर जाता हूं तो उसके घर का खाना नहीं खाता हूं, जिसे मैं नहीं पहचानता उसका दिया हुआ कोई भी सामान नहीं लेता हूं। दोस्तों, कहानी कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर हमें बताइएगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा ताकि और लोग मेरी कहानी को सुन सके, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सके। तब तक हमें आज्ञा दें, धन्यवाद।